madhya pradesh ने प्रधानमंत्री के संकल्प को जमीन पर उतारने का प्रण कर लिया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने इस अभियान को जन-जन का अभियान बनाने की दिशा में कदम बढ़ा दिया है। madhya pradesh इस संकल्प में महत्वपूर्ण भागीदारी निभाने जा रहा है। पूरे प्रदेश में पांच करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य है। आज खुद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने भोपाल के जम्बूरी मैदान में अपनी मां के नाम का पौधा लगाते हुए भोपाल जिले में विभिन्न स्थानों पर बारह लाख पौधे लगाने के महाअभियान में भागीदारी की। देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट।
madhya pradesh ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मंशा को सर आंखों पर बिठाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व पर्यावरण दिवस पर एक पौधा लगाकर एक पेड़ मां के नाम अभियान की शुरुआत की थी। डॉक्टर मोहन यादव की अगुवाई वाली बीजेपी सरकार madhya pradesh में इस अभियान में अनूठी और सबसे अहम भूमिका निभाने जा रही है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव का मानना है कि एक पेड़ मां के नाम अभियान ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ाने, धरती का तापमान कम करने, भूजल स्तर को ऊपर लाने और प्रदूषण नियंत्रण में महत्वपूर्ण योगदान करने में समर्थ होगा।
एक नागरिक अपनी मां के नाम पर एक पेड़ लगा, एक पेड़ मां के नाम, इसी बात को रेखांकित करते madhya pradesh सरकार ने साढ़े पांच करोड़ पेड़ लगाने का निर्णय किया है। उसी सिलसिले में अलग अलग जिलों को प्रोत्साहन किया गया है। भोपाल लगभग चालीस लाख पौधे लगाने वाला है, जिसमें आज ही के दिन लगभग बारह लाख पौधे लगाने का उन्होंने निर्णय किया है। उसी की परंपरा में हम सब यहाँ आए।
भारतीय जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के जन्म दिवस से एक पखवाड़े के अंदर भोपाल जिले में बीस लाख पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया है। आज अकेले भोपाल जिले में विभिन्न स्थानों पर बारह लाख पौधे लगाने का दावा किया गया। जम्बूरी मैदान में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने खुद पहुंचकर एक पौधा मां के नाम अभियान में पौधा लगाया और कार्यक्रम में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा, मंत्री, विधायक, सांसद के साथ स्कूली बच्चे उपस्थित रहे।
आज यहां पर जो लिया है madhya pradesh की हमारी सरकार ने, माननीय मोहन यादव जी ने आज एक वृक्ष मां के नाम, अपनी मां के नाम से उन्होंने भी आज एक पौधा लगाया है। हम सब सौभाग्यशाली हैं कि आज इस अभियान के हम सब प्रत्यक्षदर्शी बने हैं और देश के अंदर करोड़ों करोड़ लोग माननीय प्रधानमंत्री के आह्वान पर इस वृक्षारोपण के अभियान के साथ सभी लोग जुड़े हैं। और मैं आह्वान करता हूं कि हम सब भी अपनी मां के नाम से एक वृक्ष जरूर लगाएं।
इधर पौधारोपण कार्यक्रम में पहुंचे स्कूली बच्चे और स्कूल के शिक्षक समेत महिला बाल विकास के लोगों ने कहा कि आज हम पौधारोपण कर रहे हैं और जिन पौधों को हम लगा रहे हैं उन पौधों से वादा किया है कि हर समय उनका ख्याल रखेंगे, समय समय पर उन्हें पानी से सिंचित करते रहेंगे और खाद भी देते रहेंगे। जब तक हम इस दुनिया में रहेंगे तब तक उन पौधों का हम संरक्षण करते रहेंगे। इसी के साथ सभी ने मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को बधाई दी और उन्होंने कहा है कि जिस तरह से ये अभियान चलाया जा रहा है बहुत ही अच्छा अभियान है। इससे पर्यावरण संरक्षित होगा, साथ ही ऑक्सीजन भी लोगों को मिलेगी।
मैं कहना चाहूंगी कि जो हमारे मुख्य सीएम साहब हैं, तो उन्होंने है ना ये वृक्षारोपण का जो समारोह रखा है ये बहुत ही अच्छा है, जिससे हमारी प्रकृति भी शुद्ध रहेगी, हमारा पर्यावरण भी शुद्ध रहेगा और हमारे लिए हमारे जीवन का भी जो ये बहुमूल्य हिस्सा है।
मेरे पास ये एक अमरूद का पौधा है और एक पौधा और था जहाँ वो वहाँ जो बरगद का पौधा था उसमें भी हम लोगों ने किया है और ये पौधा भी हम लगा रहे हैं। तो हमने इस पौधे से ये वादा किया है कि जब तक हम रहेंगे तो हम इस पौधे की देखभाल करेंगे और आगे ऐसे ही कई पौधे लगाएंगे ताकि और हरियाली बढ़े।
कि जब तक मैं रहूंगी जब तक कि वो उसका देखभाल करूंगा करूंगी और आ, मतलब वो पेड़ को मतलब हर बार यहाँ पे भी देखना आया करेंगे, घर पे भी लगाएंगे। हमने घर पे भी आज घर जाके पौधा लगाएंगे दो।
और आज हम यहाँ पर वृक्षारोपण कार्यक्रम में आए हैं और आज यहाँ पर आकर मैं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद करना चाहती हूँ। और आज हमने एक बरगद का पेड़ लगाया और ये मेरा दूसरा पेड़ है कि मैं आज दो दो पेड़ एक साथ लगा रही हूँ। सिर्फ इन्हीं दोनों पौधों को नहीं, मैं जितने भी जितने भी मुझे पौधे मिलेंगे मैं सबकी देखरेख करूंगी और सभी का बहुत ख्याल रखूंगी और ऐसे ही आगे और भी पौधे लगाती रहूंगी।
सुमित पचौरी जी जो कि यहाँ पर पौधारोपण कर रहे हैं। सर, आज पौधारोपण कार्यक्रम है।
निश्चित तौर पर ये एक बड़ा अभियान है और हम सबको मिलकर पर्यावरण के क्षेत्र में, पर्यावरण संरक्षण में हम सबको भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाना चाहिए।
हम लोग पचास लोग आए सर।
अच्छा, तो आज पौधारोपण किया जा रहा है। आपके महिला बाल विकास की तरफ से कितना पौधारोपण किया जा रहा है?
हमने पचास लोग आए, पचास पौधारोपण किए।
आपने कौन सा पौधा लगाया?
मैंने जामुन का और नीम का पौधा लगाया।
अच्छा, क्या कहेंगे आज जो पौधारोपण कार्यक्रम किया जा रहा है?
इससे हमारे पर्यावरण को सहयोग मिलेगा और हमारे यहाँ जो ग्लोबल वार्मिंग है उससे वो कम होगी ग्लोबल वार्मिंग।
जी हाँ सर, बहुत पौधे लगाए हमारे स्कूल के बच्चों ने, D A V school, higher secondary school Piplani Bhopal.
तो अब जो पौधे लगाए इनका संरक्षण करने का क्या दायित्व है, किसका दायित्व है?
सभी हम लोग, हम सभी का है। जिन बच्चों ने लगाए, हमने लगाए, हमारी ड्यूटी बनती है कि हम उन्हें आके पानी वानी मिल रहा है या नहीं मिल रहा है ये देखें और उनकी सुरक्षा की ड्यूटी अपने पे रखें।
मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि भोपाल वासियों का बारह लाख पौधे रोपने का संकल्प पर्यावरण संरक्षण की दिशा में मील का पत्थर सिद्ध होगा, जो अन्य शहरों को प्रेरित करेगा। इस मौके पर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने पौधों में प्राण को लेकर एक किस्सा सुनाया।
आज से लगभग सौ साल पहले नोबेल पुरस्कार मिला था जगदीश चंद्र बसु जी को। रॉयल सोसाइटी लंदन में जब उनको पुरस्कार दिया गया और उनसे कहा गया कि आपने बहुत बड़ा आविष्कार किया है कि पौधों में प्राण है, ये उनने पहली बार सिद्ध करके बताया। तो लंदन सहित इंग्लैंड के लोगों ने कहा कि आपको भारत में जाओगे तो सिर माथे पे घुमाएंगे लोग आपको और कहेंगे आपने बहुत बड़ा आविष्कार कर दिया, ये बहुत बड़ी खोज कर दी कि पौधों में प्राण होते हैं। उनने बड़ा अच्छा जवाब दिया, उनने कहा मेरे यहाँ ऐसा नहीं होगा, मेरा सम्मान नहीं होगा।
तो ने कहा लोग समझते नहीं क्या नोबेल पुरस्कार किसको मिलते हैं, आपने बहुत बड़ी खोज कर दी। उनका जवाब हम सबके लिए बहुत अच्छा था। उन्होंने कहा भाई वहाँ गांव से गांव के अनपढ़ से अनपढ़ आदमी को मालूम है कि पौधों में प्राण होती है, ये तो आपको मालूम नहीं, आपके लिए पहली बार जानकारी आई है कि पौधों में प्राण होते हैं। हमारे लिए आज बदलते दौर में वृक्षों की महत्ता क्या है बताने की जरूरत नहीं है।
प्रदेश की औद्योगिक राजधानी इंदौर में इक्यावन लाख पौधे लगाने के कार्यक्रम को अंतिम रूप दिया जा चुका है। हम निश्चित रूप से सारे देश में एक अनूठा कीर्तिमान स्थापित करने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। डॉक्टर मोहन यादव का मानना है कि प्रदेश के हर शहर, गांव और कस्बे के लोगों में इस अभियान को जुड़ने की जो उत्कंठा जाग उठी है, वो उनके मन में मां के प्रति अगाध श्रद्धा और आदर की परिचायक तो है ही, साथ ही प्रधानमंत्री मोदी के प्रति उनके विश्वास और प्रेम की अभिव्यक्ति भी है। madhya pradesh सरकार प्रधानमंत्री के इस भरोसे की कसौटी पर खरा उतरने के लिए कटिबद्ध है। वहीं केंद्र सरकार की अन्य महत्वपूर्ण योजनाओं और अभियानों की भांति एक पेड़ मां के नाम अभियान की सफलता में भी madhya pradesh का योगदान अहम साबित होगा। एक जुलाई से पंद्रह जुलाई तक एक पेड़ मां के नाम अभियान को युद्ध स्तर पर संचालित किया जा रहा है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि वेदों में कहा गया है, दस कुओं के बराबर एक बावड़ी, दस बावड़ियों के बराबर एक तालाब, दस तालाबों के बराबर एक पुत्र और दस पुत्रों के बराबर एक वृक्ष होता है। हमारी संस्कृति में प्रकृति में परमात्मा को देखा जाता है।
वृक्ष का बड़ा सरल अलग प्रकार से वेदों में इनकी महत्ता गाई गई है। दस वृक्षों के बराबर एक कूप अर्थात एक कुआं, इसे इसके बारे में माना गया है कि दस कुओं के बराबर एक बावड़ी और एक दस बावड़ी के बराबर एक सरोवर और दस सरोवर के बराबर एक पुत्र और दस पुत्रों के बराबर एक वृक्ष, ये मान्यता हमारे वेद मंत्रों के लिए है।
आज बदलते दौर में वृक्षों का महत्व और बढ़ गया है। देश के पैंतीस प्रतिशत के आसपास का वन क्षेत्र madhya pradesh के पास है। राजधानी भोपाल में बारह लाख पौधे, इंदौर में इक्यावन लाख और जबलपुर में बारह लाख पौधे लगाए जा रहे हैं। निश्चित तौर पर यह पहल सराहनीय है और इस अभियान में madhya pradesh भी अपनी महती भूमिका निभा रहा है। Bureau report, T V twenty four news.